आज योग और रोग जो आपका विषय है, उसके अंतर्गत हम हृदय रोग के बारे में आपसे चर्चा करेंगे। हमारे जो योग के शिक्षार्थी हैं, वो चाहे डिप्लोमा पाठ्यक्रम से हों या स्नातक या परास्नातक किसी भी स्तर से हों, ये कार्यक्रम रोग और योग सबको पढ़ना अनिवार्य होता है। रोग और योग में हमें बताते हैं कि बीमारियाँ क्या होती हैं और उनके लक्षण क्या होते हैं और उनका योगिक उपचार कैसे किया जाए। तो इस क्रम में आज हम आपसे हृदय रोग के बारे में चर्चा करते हैं कि हृदय रोग में योग का क्या उपचार है, योग से हम कैसे उसको ठीक कर सकते हैं इत्यादि के बारे में हम आपसे चर्चा करेंगे। तो हृदय आप जानते हैं कि शरीर का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है, जो हमारे वक्षस्थल में बीचों बीच जो हड्डी है जिसको हम स्टर्नम कहते हैं, ठीक इसके पीछे स्थित होता है। उसका ज़्यादातर हिस्सा बाएं तरफ होता है और थोड़ा सा भाग जो है दाहिने तरफ होता है। तो इस प्रकार से वक्षस्थल में स्थित होते हुए दिन रात वो पंपिंग एक्शन करता रहता है, रक्त को पंप करता रहता है और इस पंपिंग क्रिया के द्वारा रक्त हमारे पूरे शरीर में संचरित होता रहता है। और फिर वो रक्त जब ऑक्सीजनेटेड होकर के संचरित करता है तो जो हमारे कोशिकाएं हैं उसमें से तमाम न्यूट्रिएंट्स को, तमाम पोषक तत्वों को, ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर लेती हैं। और फिर जब ब्लड हमारा डीऑक्सीजनेटेड हो जाता है तब वो फिर ऑक्सीजन ग्रहण करने के लिए पुनः हृदय की ओर आता है। तो इस प्रकार हृदय हमारा पंपिंग स्टेशन है जो दो प्रकार के संचरण को कर रहा है। एक ऑक्सीजनेटेड ब्लड को शरीर के चारों तरफ फैला रहा है और दूसरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को रिसीव कर ले रहा है और फिर उसको ऑक्सीजनेट करके पुनः उसको पंप करने में लगा हुआ रहता है। तो रक्त एक महत्वपूर्ण अवयव है हमारे शरीर के लिए, जिसके द्वारा ही जीवन हमारा चल रहा है। रक्त के ही माध्यम से हमारी कोशिकाएं पोषण ग्रहण करती हैं, रक्त के ही माध्यम से हमारे ऊतक ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं और अपना जीवन बरकरार रखते हैं। यदि किसी कारण किसी अंग को रक्त का संचरण बाधित होता है तो वह क्षेत्र जहाँ का संचरण बाधित हो रहा है, उसका जीवन संकट में आ जाता है। खास करके अगर हम हृदय की बात करें तो हृदय के मांसपेशी को, जिसको हम मायोकार्डियम कहते हैं, उसको रक्त सप्लाई करने वाली जो कोरोनरी आर्टरीज कहलाती हैं, वो पूरे मायोकार्डियम को रक्त प्रवाहित करने में मदद करती हैं। उन्हीं के माध्यम से रक्त का प्रवाह मायोकार्डियम का होता है। और यदि किसी कारण इन नलिकाओं में कहीं रक्त का प्रभाव रुक रहा है, रक्त का प्रवाह कहीं अवरोध हो रहा है, तो हृदय के उस क्षेत्र को जीवन का संकट उत्पन्न हो जाता है, जिसको हम हार्ट अटैक कहते हैं या मायोकार्डियल इन्फार्क्शन कहते हैं। अगर आंशिक रूप से हो रहा है तो बहुत ज़्यादा तकलीफ नहीं होती। आप जब कोई कार्य करते हैं, कोई परिश्रम का कार्य करते हैं, तो सांस फूलने लगती है, सीना भारी हो जाता है। और जैसे ही आप आराम करने लगते हैं, थोड़ा सा विश्राम लेते हैं, फिर वो चूँकि ऑक्सीजन की डिमांड कम हो जाती है तो हृदय का जो भार है वो कम होकर के आपको आराम कर देता है। इसको एंजाइना पेक्टोरिस कहते हैं या इस्चीमिक हार्ट डिजीज कहते हैं। इस्चीमिया का मतलब होता है कि शरीर के किसी अंग को उसके डिमांड के मुताबिक जितनी उसकी आवश्यकता है उसके मुताबिक रक्त का प्रवाह, रक्त की सप्लाई कम हो रही है, ये इस्चीमिया कहलाता है। ये मायोकार्डियम में है तो मायोकार्डियल इस्चीमिया हो गया, हमारे ब्रेन में है तो सेरिब्रल इस्चीमिया हो गई। किसी भी पार्ट में अगर रक्त का प्रवाह डिमांड से कम है तो उसको हम इस्चीमिया कहते हैं। और इस्चीमिया अगर बहुत देर तक सस्टेन्ड है, बहुत देर तक रक्त का प्रवाह नहीं हो पा रहा है, तो वहाँ का टिश्यू मर जाता है, वो ऊतक मर जाता है जिसको नेक्रोसिस कहते हैं। इसीलिए आप देखिए, अगर हृदय का जो आघात होता है, हार्ट अटैक अगर बहुत सीवियर है, बहुत मैसिव एरिया मायोकार्डियम का अफेक्टेड हो रहा है, उसको रक्त प्रवाह नहीं मिल रहा है, ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रही है, तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। रिवाइव नहीं कर पाता हार्ट अपने आप को, सिर्फ ऑक्सीजन की कमी के कारण, सिर्फ न्यूट्रिएंट्स के न पहुंचने के कारण हार्ट का जो टिश्यू है, मायोकार्डियम जो मसल है हमारी, वो डेड हो जाती है और जिसकी वजह से सीवियर हार्ट अटैक के कारण रोगी की मृत्यु हो जाती है। तो इस प्रकार आप देखिए कि हृदय हमारा जो एक पंपिंग सेंटर है ब्लड का, बहुत महत्वपूर्ण कार्य है इसका। और इसमें कोई भी रोग यदि जन्म लेता है तो हृदय की समस्त फिजियोलॉजिकल जो प्रोसेस है, जो प्रक्रियाएँ हैं, उनको डिस्टर्ब करता है। वो चाहे आपका मस्तिष्क हो, चाहे आपका गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट हो, चाहे आपकी किडनीज हो, शरीर का कोई भी अंग, यदि हृदय अस्वस्थ है तो वो प्रभाव हर एक जगह उसका देखा जा सकता है। अब हृदय के रोग के बारे में हम बात करें तो देखिए, बेसिकली रोग दो प्रकार के होते हैं। एक रोग वो होते हैं जो जन्मजात होते हैं, यानी जिसको हम कंजेनाइटल डिजीज़ कहते हैं। दूसरे रोग वो होते हैं कि जो जन्मजात नहीं होते, जन्म लेने के बाद हमको बाहर की दुनिया में आने के बाद वो बीमारियाँ लग जाती हैं, उनको हम एक्वायर्ड डिजीजेस कहते हैं। तो यदि हम हृदय के परिप्रेक्ष्य में इसको देखें तो आप देखिए, हमने यहाँ लिखा है कि हृदय रोग में दो तरह की बीमारियाँ हैं। पहला आप देखिए कंजेनाइटल डिफेक्ट्स लिखा है। कंजेनाइटल डिफेक्ट्स का मतलब ये होता है कि हृदय के अंदर ऐसा दोष, ऐसा रोग जो पैदाइशी है, जो शिशु जन्म लिया वो उस रोग के साथ ही जन्म ले रहा है। ऐसे डिजीजेस को जो हार्ट में बनी हुई हैं उनको हम कंजेनाइटल हार्ट डिजीज़ कहते हैं या कंजेनाइटल हार्ट डिफेक्ट कहते हैं। अब इसमें कैसे आपको पता चलेगा कि कौन-कौन से डिफेक्ट्स होते हैं? हमारा हृदय जो है वो बीच से एक लाइन के द्वारा दो भागों में बटा होता है और उस मस्कुलर लाइन को, उस मस्कुलर दीवार को हम कहते हैं सेप्टा। हमने आपको अपने पहले लेक्चर्स में भी बताया है कि हृदय के अंदर चार कक्ष होते हैं। ऊपर के दो कक्षों को एट्रिया बोलते हैं और नीचे के दो कक्षों को वेंट्रिकल कहते हैं। और एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में एक मस्कुलर वाल होती है और वो वाल दोनों को सेपरेट करती है, अलग रखती है। दाहिने तरफ का हिस्सा दाहिने तरफ है, बाएँ तरफ का हिस्सा बाएँ तरफ से, दोनों के बीच में वाल खड़ी है कि कोई आपस में इनका कम्युनिकेशन नहीं होना चाहिए, जिससे हृदय से रक्त का प्रवाह एक दिशा में हो, वन वे सर्कुलेशन हो। यदि किसी कारण गर्भावस्था के दौरान किंचित परिस्थितियों के कारण यह वाल जो बीच से, जिसको सेप्टा हम कह रहे हैं, बंद नहीं होती, कहीं उसमें सुराख रह जाता है तो इसको सेप्टल डिफेक्ट कहते हैं। अगर ये एट्रिया के क्षेत्र में, यानी ऊपर के जो चैम्बर्स हैं उसके क्षेत्र में है तो एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट कहलाता है, और नीचे के जो चैम्बर्स हैं वेंट्रिकल्स जिनको कहते हैं उस क्षेत्र में है तो वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट कहते हैं। और इससे होता क्या है, अगर एट्रिया अथवा वेंट्रिकल किसी भी क्षेत्र में डिफेक्ट है, एक सुराख है, तो दोनों तरफ के जो चैम्बर्स हैं उनका रक्त आपस में मिलता रहता है, यानी शुद्ध रक्त अशुद्ध रक्त दोनों आपस में मिल रहे हैं, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए।
नीचे वेंट्रिकल्स में भी वेंट्रिकल का जो ब्लड है, राइट साइड का जो वेंट्रिकल है और लेफ्ट वेंट्रिकल का, चूँकि बीच में एक सुराख है इसलिए वो आपस में मिल रहे हैं, जो कि मिलना नहीं चाहिए। मस्कुलर वाल बिल्कुल ठीक होनी चाहिए जिससे कि हमारा जो रक्त है वन वे सर्कुलेशन में रहे। एक रास्ते से अशुद्ध रक्त आएगा हृदय के अंदर तो दूसरे रास्ते से हृदय के द्वारा शुद्ध रक्त शरीर के अंदर परिसंचरण हेतु प्रेषित किया जाएगा। तो ऐसी बीमारियाँ, ऐसे डिफेक्ट जो पैदाइशी हो जाते हैं, जिसको लेके बच्चा पैदा होता है, उसको कंजेनाइटल हार्ट डिफेक्ट कहते हैं। इस क्रम में और भी कई डिफेक्ट्स हैं जो हार्ट के अंदर मौजूद होते हैं और उनकी चर्चा अभी यहाँ पे करना उचित नहीं है, क्योंकि मेरा जो बेसिक फोकस है वो आपको ये बताना है कि ऐसी व्याधियाँ जिनको हम योग के द्वारा ठीक कर सकें। तो कंजेनाइटल हार्ट डिजीज़ में बेसिकली योग का सद्यः उतना रोल नहीं होता जितना कि सर्जिकल इंटरवेंशंस का और तमाम उपचार हैं जो फार्माकोलॉजिकल इंटरवेंशंस हैं, उनका ज़्यादा रोल होता है। अब दूसरे बिंदु पे आप आइए तो लिखा हुआ है दूसरे नंबर पे acquired diseases. Acquired diseases, acquire means जो हमने यहाँ आकर के ग्रहण किया, जो हमने यहाँ आकर के प्राप्त कर लिया, वो एक्वायर हो गया। तो ऐसी कौन सी बीमारियाँ हैं जो हृदय की बीमारी पैदाइशी नहीं थी, लेकिन बाद में जन्म के उपरांत जीवन पर्यंत, जीवन के किसी भी स्टेज पर हमको बीमारी हो जाती है, उसको हम एक्वायर्ड डिजीज़ कहते हैं। अब इस क्रम में अगर हम आपसे बात करें तो प्रायः देखा जाता है कि शरीर के अंदर जो हृदय है, अभी हमने आपसे बताया, उसका मुख्य कार्य यह होता है कि जितना भी शरीर का भाग है उसको रक्त के माध्यम से जीवित रखना, जीवन के आवश्यक पोषक तत्वों को, ऑक्सीजन को सभी ऊतकों तक पहुंचाना, और यह क्रिया निरंतर चलती रहती है, क्योंकि अगर एक बार हृदय अस्थायी रूप से बंद हो गया तो वहीं से जीवन का अंत हो जाता है। तो निरंतर बिना रुके हुए 24 घंटे अपने लय में हृदय पंप करता रहता है ब्लड को, चाहे आप जागृत अवस्था में हो, चाहे सुप्तावस्था में हो, चाहे आप कॉन्शस हो, चाहे अनकॉन्शस हो, लगातार हार्ट पंप कर रहा है, वो ब्लड को पंप कर रहा है और शरीर में रक्त का संचार दौड़ रहा है, जिसके द्वारा जीवन आपका चल रहा है। यदि इसमें अवरोध आ गया तो जीवन आपका संकट में है, आपका अस्तित्व संकट में हो गया। एक्वायर्ड डिजीजेज में सबसे पहले अगर हम आपसे बात करें तो एक बीमारी आती है जिसको कहते हैं इस्चीमिक हार्ट डिजीज या आईएचडी।
ये आप देखें, आई से हो जाता है ischaemic heart disease. Ischaemic heart disease हमने आप सभी बताया कि इस्चीमिया का मतलब होता है कि डिमांड के मुताबिक यदि सप्लाई कम है किस चीज़ की, रक्त की, तो उसको इस्चीमिया कहते हैं। चूँकि यहाँ मायोकार्डियम में रक्त की सप्लाई कम हो रही है तो इसको हम मायोकार्डियल इस्चीमिया बोलेंगे। यानी हृदय की जो मांसपेशी है उसको रक्त का प्रवाह उपयुक्त पूरा तरह से नहीं मिल रहा है, कम मिल रहा है। अब वो किस हिस्से में कम हो रहा है, क्योंकि आप जानते हैं कि हमारा जो हृदय बना है उसकी जो दीवालें हैं जो सामने से दिखाई पड़ती है वो एंटीरियर वाल होती है, जो पीछे से दिखती है वो पोस्टीरियर वाल होती है, जो नीचे से है वो इंफीरियर वाल है। इस तरह से किस एरिया की मांसपेशी को रक्त का प्रवाह कम हो रहा है उसके हिसाब से उसका नामकरण किया जाता है। जैसे अगर किसी को हार्ट अटैक हुआ, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन हुआ, तो एक ईसीजी करके या इको करके पता कर लेते हैं कि किस एरिया में रक्त का प्रवाह रुका। एंटीरियर वाल एमआई हो सकता है, पोस्टीरियर वाल एमआई हो सकता है, इंफीरियर वाल एमआई हो सकता है, इत्यादि इत्यादि। इन चीज़ों पे डिपेंड करता है कि इस्चीमिक हार्ट डिजीज़ है अथवा नहीं है। अब एक आम आदमी को कैसे पता चलेगा कि भाई किसी को हार्ट डिजीज़ है या नहीं है, उसको कैसे पता चलेगा? क्या लक्षण ऐसे होते हैं जिनके द्वारा यह पता किया जा सकता है कि हृदय रोग ग्रसित है अथवा नहीं है? हृदय रोग के लक्षण एक आम आदमी कैसे समझ पाएगा कि भाई किसी को हृदय रोग है अथवा नहीं है? तो कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो हमको ये बताते हैं कि यदि इस तरह की असामान्य अनुभूतियाँ किसी व्यक्ति को हो रही हैं तो किस सिस्टम का मर्ज हो सकता है। हार्ट का हो सकता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम का हो सकता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम का हो सकता है, नर्वस सिस्टम का हो सकता है, इत्यादि इत्यादि। तमाम ऐसे लक्षण प्रकट होने लगते हैं, ऐसे तमाम असामान्य अनुभूतियाँ व्यक्ति को होने लगती हैं जो एक किसी खास तंत्र के रोगग्रसित होने की दशा को इंगित करती हैं। तो इस क्रम में यदि हम हृदय रोग के लक्षणों में देखें कि कैसे पता चलेगा, तो सबसे पहला लक्षण हमने यहाँ देखिए लिखा चेस्ट पेन। ये सबसे पहला लक्षण है चेस्ट पेन। चेस्ट का मतलब होता है हमारा वक्षस्थल, हमारा सीना, और उसके अंदर अगर दर्द हो रहा है तो हृदय रोग हो सकता है।
कंफर्म हम नहीं कह रहे हैं कि चेस्ट पेन है तो हृदय का रोग ही है, क्योंकि सीने के अंदर दर्द तमाम अन्य कारणों से भी होते हैं। अगर आपके मांसपेशियों में खिंचाव आ गया है तो सीने में दर्द हो सकता है। अगर आपके पेट के अंदर कोई प्रॉब्लम है, गैस्ट्रिक अल्सर है तो सीने में दर्द अनुभव हो सकता है। प्लूरिसी हो गई है किसी को, फेफड़े की टीबी हो गई है, पानी आ गया है फेफड़े के चारों तरफ, तो आपको सीने का दर्द हो सकता है। आपके सीने की जो पीछे की हड्डियां हैं, रीढ़ की हड्डियां, अगर उसके अंदर टीबी हो गई है या वहाँ कोई कंप्रेशन हो रहा है, वहाँ की बोन डिफेक्ट हो गई तो सीने में दर्द हो सकता है, इत्यादि इत्यादि, जिनको हम रेफर्ड पेन कहते हैं, सीने में दर्द हो सकता है। लेकिन हृदय रोग का जो सबसे पहला लक्षण आता है आपको अनुभव करने में, वो होता है चेस्ट पेन। अब खासियत इस बात की है कि हृदय रोग के सीने के दर्द में और अन्य रोगों के दर्द में थोड़ी सी असमानता है। अब वो असमानता क्या है? पहली बात आप ये जान लीजिए कि हृदय रोग में जो सीने का दर्द होता है वो कभी भी जहाँ हमारा हृदय है वहाँ पे सामान्यतः नहीं होता। फिर कहाँ होता है? ये जो हमने अपने बीच की हड्डी बताया है, जो वक्षस्थल के बीच की हड्डी है जिसको स्टर्नम कहते हैं, इसके ठीक पीछे होता है। तो यदि सीने में दर्द हो रहा है और ये सेंट्रल में ये स्टर्नम बोन के पीछे हो रहा है, जिसको रिट्रो स्टर्नल चेस्ट पेन कहते हैं, और इस दर्द के साथ में घबराहट हो रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, ऐसा लग रहा है कि सीने पे बहुत बड़ा बोझ कोई रख दे रहा है, सांस घुट रही है, आपको लग रहा है कि बस अब जान निकल जाएगी, और वह दर्द आपके जबड़ों में, गर्दन में अथवा आपके हाथ में रेडिएट कर रहा है, तो पूरी संभावना यह होती है कि यह हृदय रोग का दर्द है। तो retrosternal chest pain, radiating pain in neck, jaw, arm, ये इंडिकेट करता है कि ये कार्डियोजेनिक चेस्ट पेन है, हृदय के कारण उत्पन्न हुआ सीने का दर्द है। दूसरी खासियत है कि यदि यह हृदय के कारण उत्पन्न हुआ तो अगर आप आराम करने लगते हैं तो थोड़ा सा ये भी कम हो जाता है। अगर आपको किसी अन्य कारण से हो रहा है या सीवियर एमआई हो गया है तो आराम करने से भी कम नहीं हो रहा है। तो जो सबसे बड़ी कैरेक्टरिस्टिक है चेस्ट पेन की, खास करके हृदय के कारण, वो है सेंट्रल चेस्ट पेन यानी रिट्रोस्टर्नल चेस्ट पेन, घबराहट, पसीना छूट जाना, बेचैनी होना, सीने के ऊपर बहुत बड़ा भार जैसे कोई लोड कर दिया गया है, घुटन हो रही है, सांस नहीं ले पा रहे हैं, दर्द हाथों में जा रहा है, आप सावधान हो जाइए, यह हृदय का दर्द हो सकता है। फिर दूसरे नंबर पे आता है difficulty in breathing. Difficulty in breathing यानी सांस लेने में दिक्कत होना, जिसको एक मेडिकल टर्म दिया गया है डिस्निया कहते हैं। Dyspnoea, D Y S P N O E A, dyspnoea means difficulty in breathing. अब फिर हम आपसे यही बात कहेंगे कि सांस लेने में तकलीफ़ और भी बीमारियों में होती है, खास करके अगर किसी का फेफड़ा खराब है, उसको दमा है, तो उसको भी सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है। किसी का गुर्दा फेल हो रहा है, उसको भी सांस लेने में दिक्कत हो रही है। किसी को खून की बहुत कमी हो गई है, उसको भी सांस लेने में दिक्कत हो रही है। प्रोटीन की कमी हो गई है, वहाँ भी आपके शरीर में डिस्निया हो रही है। तो ये एबनॉर्मेलिटी और भी बीमारियों में है, लेकिन हृदय की जो डिस्निया है, कार्डियोजेनिक डिस्निया है, वो बहुत स्पेसिफिक होती है। स्पेसिफिक क्या है कि यह तब उत्पन्न होती है जब आप परिश्रम कर रहे हों, कोई भी कार्य कर रहे हो, आप दो सीढ़ी चढ़ने लगे, आप थोड़ी दूर पैदल चलने लगे, थोड़ा सा मेहनत का काम आपने प्रारंभ किया, आपको सांस फूलने लगी। और इसकी बहुत बड़ी स्पेसिफिक क्वालिटी है कि जैसे ही आप आराम करने लगे, सांस का फूलना धीरे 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 कम हो गया और पूर्ण आराम की अवस्था में आप सामान्य हो जाते हैं, सांस नहीं फूलती है। तो डिस्निया ऑन एक्सर्शन यदि उत्पन्न हो रही है और बेटर बाई रेस्ट यदि परिवर्तित हो रही है तो आपको सावधान होना चाहिए, यह हृदय रोग के कारण उत्पन्न हुई प्रतीत होती है। इसकी जांच करा करके एक्सक्लूड करिए और यदि हार्ट के कारण हो रही है तो उसका उचित इलाज होना चाहिए। तीसरा जो पॉइंट हमने लिखा वो है फटीग। फटीग का मतलब होता है थकान। हृदय के रोगी हमेशा थकान महसूस करते हैं, टायर्ड हो जाते हैं, जरा भी कुछ करते हैं कहते हैं थक जाते हैं, थोड़ा भी मेहनत करने में थक जाते हैं। और जैसे जैसे गंभीरता रोग की बढ़ती है, इस थकान का जो ग्रेड है वो भी बढ़ने लगता है। और यदि बहुत गंभीर अवस्था में हार्ट में प्रॉब्लम आ गई है तो ऐसे मरीज कुछ भी नहीं कर पाते, केवल बैठे रहते हैं। तो अगर असामान्य थकान अनुभव हो रही है तो यह भी हृदय रोग का लक्षण हो सकता है। फिर आता है साइनोसिस। साइनोसिस का मतलब होता है कि शरीर जो है नीला हो रहा है।
जो हमारा ब्राइटनेस है स्किन की, वो ब्लू हो रही है। और ये इसलिए होती है क्योंकि शरीर के चारों तरफ जब शुद्ध रक्त प्रवाहित होता है तो ऑक्सीजन कंटेंट पूरे शरीर में फैलता रहता है, जिससे हमारे ऊतक और कोशिकाएं खूब प्रफुल्लित रहती हैं और ब्राइट रहती हैं, हमारी स्किन का कलर ग्लो करता है। लेकिन जैसे ही ऑक्सीजन का जो अमाउंट है, जो मात्रा है ब्लड के अंदर कम हो गई, तो हमारा ब्लड क्या हो जाता है, डीऑक्सीजनेटेड होकर नीला हो जाता है। और यह नीला रक्त हमारे स्किन के कलर को, जो नीचे टिश्यूज़ हैं उनको भी अपने ही स्वरूप में नीला रंग का कर देता है, जिसे हम साइनोसिस कहते हैं। साइनोसिस फिर फर्दर सेंट्रल साइनोसिस होती है, पेरिफेरल साइनोसिस होती है, उसको हम यहाँ पे जिक्र करना उचित नहीं है क्योंकि वो आपके पाठ्यक्रम का भाग नहीं है। लेकिन साइनोसिस आपको पता होना चाहिए यदि हो रही है। आप देखिए बहुत सारे छोटे बच्चे होते हैं जो रोते रोते सांस खींच लेते हैं, बहुत देर तक सांस खींचे रहते हैं, सांस ही नहीं लेते, और उसके बाद होता क्या है कि उनका पूरा शरीर नीला होने लगता है, माताएं परिवार के लोग सब घबरा जाते हैं कि ये क्या हो गया। और फिर जैसे ही बच्चा सांस लेकर के फिर से रोने लगता है, जैसे ही ऑक्सीजन वो ग्रहण करता है, स्किन का कलर तुरंत सामान्य होकर चेंज हो जाता है। फिर उसके बाद आता है फीवर। फीवर बुखार, ये कई कारणों से होता है। बुखार के बहुत सारे कारण हैं, लेकिन उसमें एक टर्म आता है मेडिकल साइंस में PUO। P का मतलब होता है पायरेक्सिया ऑफ अननोन ओरिजिन, यानी ऐसा बुखार जिसका कारण नहीं पता चल रहा है। आप लोगों से भी कभी-कभी ऐसा वास्ता पड़ा होगा, आपने भी सुना होगा कि भाई किसी को बुखार आ रहा है, एक महीना हो गया, दो महीना हो गया, तीन महीना हो गया, पता ही नहीं चल पा रहा है कि बुखार क्यों आ रहा है। जांच पे जांच आप करा चले जा रहे हैं, लेकिन डॉक्टर कहते हैं भाई समझ में नहीं आ रहा है कि क्यों बुखार आ रहा है, पकड़ नहीं पा रहे हैं हम। तो यह जो स्टेज है, कभी-कभी हृदय के अंदर की जो संरचनाएं हैं उसमें इन्फेक्शन हो जाता है, खास करके जो हृदय को अंदर से घेरी हुई एक मेम्ब्रेन होती है जिसको हम एंडोकार्डियम कहते हैं। यदि एंडोकार्डियम के अंदर कोई इन्फेक्शन हो गया तो पायरेक्सिया ऑफ अननोन ओरिजिन देखने को मिलती है। मरीज को पता ही नहीं चलता, बुखार चल रहा था, बुखार ठीक ही नहीं हो रहा है, और जब बहुत एडवांस स्टेज हार्ट के अंदर डेवलप हो जाती है बीमारी की, तब जा कर के जांचों में पकड़ में आती है कि ये तो PUO का मामला सब एक्यूट बैक्टीरियल एंडोकार्डाइटिस के कारण था। तो यदि कोई भी ऐसा बुखार जो लंबे अरसे से चल रहा है और अन्य जांचों में सब सामान्य मिला मिल रहा है, कहीं पकड़ में नहीं आ रहा है, तो हमेशा एक संदेह ये भी रखना चाहिए कि हमें हार्ट की भी जांच करा लें और पूरी तरह से एक्सक्लूड कर लें कि कहीं किसी हार्ट के रोग के कारण तो बुखार नहीं आ रहा है।
उसी क्रम में अगर आप हम थोड़ा सा और अब आपसे बात करना चाहते हैं कि हृदय रोग में चेंज इन वेट देखने को मिलता है। प्रायः देखा जाता है कि हृदय रोगियों का वजन बढ़ने लगता है। वजन क्यों बढ़ने लगता है? एक तो उनकी क्रियाशीलता जो होती है, फिजिकल एक्टिविटी बहुत रिस्ट्रिक्ट हो जाती है। तमाम ऐसे कार्य हैं जिनको नहीं कर सकते क्योंकि वो थक जाते हैं, टायर्ड हो जाते हैं, उनके शरीर में उस लेवल की ऊर्जा नहीं मिल पा रही है जिससे कोई क्रिया वो संपादित कर सके। तो इस तरह से बैठे-बैठे अक्रियाशील होने के कारण शरीर में वजन का बढ़ना शुरू हो जाता है। दूसरा, डिफ़िकल्टी इन लाइंग डाउन। अगर हृदय रोग इतना बढ़ गया कि अब वो फेल हो रहा है, जिसको कहते हैं हार्ट फेल्योर। हार्ट फेल्योर का हम अलग से आपसे जिक्र करेंगे। हार्ट हमारा जो फेल होता है उसका राइट साइड हार्ट फेल्योर अलग होता है, लेफ्ट साइड हार्ट फेल्योर अलग होता है, और राइट एट्रियल फेल्योर है या लेफ्ट एट्रियल फेल्योर है, राइट वेंट्रिकुलर फेल्योर है या लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेल्योर है, सबके लक्षण अलग हैं। लेकिन होता क्या है कि ऐसे मरीज जिनको हार्ट फेल कर रहा है वो बिस्तर पर सीधे लेट नहीं पाते हैं। लेटने से क्या होता है, उनकी सांस फूलने लगती है, घबराहट होने लगती है, बेचैनी होने लगती है, लगता है घुट रहा है, दम निकल रहा है। और जैसे ही उठ के बैठ जाते हैं, उठ के बैठने के बाद थोड़ी देर में उनकी सांस सामान्य हो जाती है, घुटन कम हो जाती है, बेचैनी कम हो जाती है। इस टर्म को कहते हैं orthopnoea. O R T H O P N O E A. Orthopnoea means such condition where a person cannot feel comfortable while lying down. एक व्यक्ति लेटने में आराम नहीं महसूस कर रहा है, बल्कि उसकी सांस की तकलीफ बढ़ रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो उठ के बैठ जाता है। और जैसे ही उठ के बैठ जाता है बिस्तर पर, थोड़ी देर में क्रमशः फिर उसकी तकलीफ़ें कम हो जाती हैं और सांस की जो दिक्कत है वो भी सामान्य हो जाती है और मरीज को आराम मिल जाता है। तो यदि ऐसा लक्षण आ रहा है आपको, तो आप हमेशा ये ध्यान रखिए कि हार्ट में प्रॉब्लम है, हार्ट फेल्योर डेवलप हो रहा है। स्वेटिंग, स्वेटिंग मीन्स पसीना आना। अगर असामान्य पसीना आ रहा है आपको, खास करके उस स्थिति में जिस समय आपको सांस में दिक्कत हो रही है, जिस समय सीने में दर्द हो रहा है, जिस समय आपको सांस लेने में रुकावट अनुभव हो रही है, तो यह एक्सेसिव स्वेटिंग हार्ट के प्रॉब्लम की तरफ इशारा करती है।
फिर पैल्पिटेशन, पैल्पिटेशन मीन्स धड़कन का बहुत ज़्यादा अनुभव करना। रोगी आते हैं, प्रायः कहते हैं कि हमारे दिल की धड़कन इतनी तेज हो जाती है कि हमको अपने आप सुनाई पड़ता है, हम हाथ रखते हैं सीने पे तो हमको लगता है कि दिल बहुत तेज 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 धड़क रहा है, जिसको हम पैल्पिटेशन कहते हैं। पैल्पिटेशन वो अवस्था है जिसमें एक व्यक्ति स्वयं अपने हृदय की धड़कन को अनुभव करने लगता है। सामान्यतः हमको आपको हृदय के अंदर की धड़कन नहीं पता चलती, हम उससे अनअवेयर हैं, लेकिन फिर भी हार्ट बीट चल रही है अंदर, लेकिन आपको अनुभव नहीं होती। लेकिन ऐसी असामान्य अवस्था जहां आपको हृदय की धड़कन अनुभव होने लगे, हृदय की गति असामान्य रूप से तेज हो गई, जिसको टैकीकार्डिया कहते हैं, अथवा असामान्य रूप से धीमी हो गई, जिसको ब्रैडीकार्डिया कहते हैं, दोनों ही परिस्थितियां हृदय की ओर इशारा करती हैं कि हृदय में कोई प्रॉब्लम है। हालांकि ब्रैडीकार्डिया, टैकीकार्डिया फिजियोलॉजिकल भी होता है, जैसे कोई व्यक्ति अगर दौड़ रहा है, स्वस्थ है, दौड़ लगा रहा है, तो उसके हृदय की गति तेज हो जाती है, लेकिन उसको सांस नहीं फूलती। अगर सांस रोग की वजह से फूल रही होती तो वो दौड़ ही ना पाता, लेकिन दौड़ रहा है और फिर जब वो आराम कर लेता है तो ठीक हो जाती है, एकदम सामान्य हो जाता है, लेकिन उसका एनर्जी लेवल कम नहीं रहता। उसी प्रकार से जो एथलीट होते हैं, जो रेगुलर एक्सरसाइज करने वाले होते हैं, उनकी हृदय की गति भी सामान्य से थोड़ा कम हो जाती है, जिसको एथलीट ब्रैडीकार्डिया कहते हैं। ये कोई बीमारी नहीं है, तो शरीर उसको एडाप्ट कर लेता है। लेकिन जब असामान्य रूप से दिल धड़कने लगे तो पैल्पिटेशन कहलाता है और हृदय के रोग की तरफ उसका इशारा है। फिर लास्ट में हमने लिखा हुआ है oedema, O E D E M A. Oedema का मतलब होता है कि शरीर के अंदर सूजन आना। सूजन कई कारणों से शरीर में आती है, शरीर के विभिन्न भागों में आती है, लेकिन हार्ट का अगर इडिमा है तो सबसे पहले उसकी शुरुआत हमारे पैर के निचले हिस्से से होती है, जहां पंजे के ऊपर एक ज्वाइंट है जिसको एंकल ज्वाइंट कहते हैं, वहां पे सूजन उत्पन्न होगी और अगर आप अंगूठे से थोड़ी देर दबाएंगे तो वहां एक गड्ढा पड़ जाएगा। यह सूजन अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो भी होगा, यह सूजन अगर गुर्दा फेल हो रहा है तो भी होगा, यानी और भी कारण है इस सूजन के होने के। लेकिन अगर गुर्दा फेल होगा तो उसकी सूजन सबसे पहले आंख के नीचे शुरुआत होती है, पफीनेस ऑफ फेस होता है। किसी भी मरीज का अगर गुर्दा फेल हो रहा है तो उसके सूजन की शुरुआत चेहरे से होती है। सुबह जब उठता है तब देखता है कि हमारे चाहे हमारा चेहरा थोड़ा सूजा हुआ लग रहा है, खास करके निचली जो आई लिड्स है उसके नीचे सूजन रहती है। लेकिन हार्ट में ऐसा नहीं होता। हार्ट में सूजन की शुरुआत एंकल ज्वाइंट से होती है, पंजे से होती है।
और मरीज जब सो के उठता है तो उसको सूजन नहीं रहती। जैसे जैसे वो टहलता है दिन में और काम करता है, सूजन बढ़ने लगती है और शाम तक सूजन बहुत आ जाती है। तो यह इडिमा, जो पीडल इडिमा जिसको कहते हैं, जो हमारे लोअर लिम्ब में जो फुट है, एंकल ज्वाइंट है, वहाँ मौजूद है और फिर रात में लेटने के बाद कम हो जाए, हार्ट के डिजीज़ की तरफ इशारा करता है। अब बात आती है कि ये तो रोगों के लक्षण हो गए जो हार्ट की डिजीज़ की तरफ इशारा करते हैं। अब इनका उपचार क्या है, खास करके योग में क्या उपचार है? देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि आप कोई भी योगिक क्रिया यदि कर रहे हैं तो एक कुशल योग प्रशिक्षक के निर्देशन में ही करें। वो इसलिए कि उसको ज्ञात है कि किस अवस्था में, किस बीमारी में, कौन से असामान्य लक्षण में किन यौगिक क्रियाओं की वर्जना है, उनको कॉन्ट्राइंडिकेट किया गया है, मना किया गया है, और कौन से रोग में किस यौगिक क्रिया की बहुत ज़्यादा उपयोगिता है। तो हृदय को स्वस्थ करने के लिए कि हमारा हृदय स्वस्थ रहे, सबसे पहले आप अपने वजन को नियंत्रित करें। एक औसत लंबाई के हिसाब से यदि किसी की साढ़े पाँच फीट, पौने छः फीट लंबाई है तो उसका वज़न अपने लंबाई के हिसाब से सत्तर किलो, पैंसठ किलो से सत्तर किलो या और लंबाई बढ़ रही है तो उसके हिसाब से डिटरमाइन किया जाता है। यदि उसके अनुसार आपका वज़न है तो सामान्य परिस्थितियों में हृदय के ऊपर कोई ओवरलोड नहीं पड़ता और हृदय आपका पूरी तरह से स्वस्थ होकर काम करता रहता है। लेकिन जैसे ही हृदय के ऊपर ओवरलोड हुआ, यानी आपका वजन बढ़ा, और जैसे ही वजन बढ़ता है शरीर ज़्यादा चीज़ों की डिमांड करता है, ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए, न्यूट्रिएंट्स चाहिए, तो हार्ट को एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है। और इसीलिए देखा गया है कि जो लोग बहुत मोटे होते हैं उनको हार्ट फेल्योर बहुत कॉमन हो जाता है, क्योंकि शरीर की डिमांड ज़्यादा है, हार्ट फेल हो रहा है, इतनी सस्टेन्ड नहीं ओवर वर्क कर सकता है। तो एक अपना वजन आप नियंत्रित करें। दूसरा, कुछ चीज़ों का जो भोजन है आपका, उसमें तली भुनी चीज़ों का, जो गरिष्ठ चीज़ें हैं, जो ज़्यादा लिपिड्स वाली चीज़ें हैं, जिसमें फैट कंटेंट बहुत है या कार्बोहाइड्रेट बहुत है, उसको भी रिस्ट्रिक्ट करें, यानी संतुलित आहार लें।
हरी साग सब्जियों का प्रचुर मात्रा में उपयोग करें। तीसरा, नियमित रूप से व्यायाम करें। जॉगिंग अवस्था के अनुसार अन्य व्यायाम फिजिकल फिटनेस के लिए करने चाहिए। अब बात आती योग हम कौन सा करें जो हृदय के लिए बहुत उपयोगी है। तो सबसे पहले आप किसी अच्छे फिजिशियन से अपना कार्डियक इवैल्यूएशन कराइए, अपने हृदय की जांच करा लीजिए, अपने शरीर की जांच करा लीजिए कि आपको ब्लड प्रेशर सामान्य है अथवा नहीं है, हार्ट के अंदर कोई एबनॉर्मेलिटी तो नहीं है, आपके और दूसरे जो अंग तंत्र हैं शरीर के सब सामान्य हैं, कहीं कोई असामान्यता तो नहीं है। यदि सब सामान्य है तब आप कोई भी यौगिक आसन, कोई भी यौगिक क्रिया, प्राणायाम, ध्यान, इन सब का अपने नियमित व्यायाम के क्रम में उसको शामिल करें। ध्यान बहुत ही सर्वोत्तम है, प्राणायाम बहुत ही सर्वोत्तम है हृदय को स्वस्थ रखने के लिए। कपाल भाति रामबाण है। हृदय की जो हमने आपसे बताया इस्चीमिक हार्ट डिजीज़ जो होती है, जहाँ हृदय के अंदर जो रक्त ले जाने वाली नलिकाओं में अंदर अवरोध आता है, यदि आप कपाल भाति नियमित कर रहे हैं तो उसके उत्पन्न होने की संभावना बहुत ही क्षीण रहती है। भस्त्रिका आप करिए। तो ये जितने भी क्रियाएं हैं आपके हृदय को ऊर्जा प्रदान करती हैं, हृदय के अवरोध को जो नलिकाओं में उत्पन्न होता है उसको दूर करती हैं, आपको एनर्जेटिक रखती हैं, आपके एंडोक्राइन सिस्टम को ज़बरदस्त बूस्ट करती हैं और आप बहुत ही स्वस्थ अनुभव करते हैं। तो हृदय को स्वस्थ करने के लिए नियमित व्यायाम में कपालभाति, भस्त्रिका, आप प्राणायाम, जितनी भी ध्यान की मुद्राएं हैं इन सबको करें। सूर्य नमस्कार अवश्य करें, सूर्य नमस्कार भी इसके लिए बहुत लाभप्रद है। और भी तमाम यौगिक क्रियाएं हृदय को स्वस्थ रखती हैं, किंतु मोटे तौर पर हम आपको इन जो चीज़ों को बता रहे हैं, यदि आप शुरुआत में इनका अभ्यास करते हैं तो आपके हृदय को एक्वायर्ड डिजीज़ होने की जो संभावना है बहुत कम हो जाती है, बहुत न्यूनतम रहती है। धन्यवाद।